मुंबई के चूना भटी इलाके में दिल धहला देनी वाली एक वार्दात हुई है पुलीस ने बताया कि 19 वर्षी एक कॉलेज छात्र की गुरुवार शाम बीच सड़त पर धारदार हत्यार से हत्या कर दी गई इस मामले में दो आरोपियों को गिरफतार किया गया है पुलीस के मताबिक गुरुवार शाम साड़े 6 बजे के करीब दो युवकों ने शेक को चाकू मार दिया और मौके से फरार हो गए मुर्टक की पहचान चेंबूर इलाके के रहने वाले मुकतार शेक के रूप में कुई है पुलीस ने बताया कि बुरी तर जक्वी हालत में रहागीरों ने छात्र को नजदी की हस्पताल में पहुचाया लेकिन डॉक्टरों ने उसे मृत घोशित कर दिया वार्दात के समय पीडित मुंबई के चुनाभटी इलाके में इस्थित कॉलिट से घर लौट रहा था पुलीस के मताबिक मामले की शुरुवाती जाच में प्रेम प्रसंग का एंगल सामने आया है कथित तोर पर एक आरोपी जिस लड़की से पहले प्यार करता था वा उसे छोड़कर मुकतार शेक से प्यार करने लगी जिसके चलते लड़की के पुराने प्रेमी यानि आरोपी ने अपने दोस्त के साथ मिलकर इस घटना को अंजाम दिया 19 वर्षिय चात्र की हत्या के मामले में दो फरार आरोपियों को मुंबई क्राइम ब्रांच की यूनिट 6 ने गिरफतार कर लिया है चुनाबटी पुलिस ने दोनों के खिलाव भारतिय दर्ण सहिता की धारा 302 और 34 के तहत मामला दर्ज किया है स्थानिय पुलिस क्राइम ब्रांच के साथ मिलकर मामले की आगी की जाज कर रही है यूनिट 6 क्राइम ब्रांच मुंबई यूनि एक अच्छा डिटेक्शन किया है चुनाबटी पुलिस सेशन में एक स्रिया नमबर 26 अमलिक 232 और 34 अंतरगती गुणा लाकलता इसमें 21 वर्षी योग की दो अध्यात आरुपियों ने हत्या कर दी थी हमने इन्वेस्टिगेशन यूनिट 6 ने स्टार्ट किया था उन्हें टेक्निकल आरुपियों को आज हीरासत में लिया है वो दूपियों उनकी एक उमर इसकी एक वीच साल की उमर और 19 साल की उमर ये दो आरुपियों को हमने basic किपास में ये पाया है कि इन्होंने प्रेम जो फिरिद्वरित सार्ट उनका अफिर था उसके वज़े से उन्होंने वो लड़के की हत्या की है बाकि हम उनकी पूरा इंप्रोकेशन कर रहे हैं और लोकल पुलिस्टेशन को ये पूरे दो सस्पेक्टेड आरूपी जो हमने ताबे में लिए हैं उनको हम एंडोर कर रहे हैं इंकर क्रिमिनल कुछ लेकॉर अभी तक तो बेसिक इंफॉर्मेशन हमको उनसे लेना बाकि है हम पूरा रेकॉर्ड चेक करके बाद पर पर जो जो एविडेंस से हम कलेट करेंगे सब्सक्राइब करें और रहें पल पल की खबर से हर पल बाखबर